Hello Dosto This is DEEPAK MISHRA और आज यहाँ पर सात मार्च है और मंडे है, सात मार्च दो हज़ार बाईस है और बारह बज के उन्नीस मिनट हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं बारह बज के उन्नीस मिनट। और जो आज मैंने जो प्रॉफिट बुक किया है और उसको मैं अभी आपके सामने शो करूँगा। पहले मैं जो मेरे वॉलेट में बैलेंस था उसको मैं शो करता हूँ। तो मेरे वॉलेट में आज जो बैलेंस था वो ट्वेंटी थाउजेंड था, twenty thousand, only twenty thousand. Twenty thousand में जो आज मैंने प्रॉफिट किया है वो प्रॉफिट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। वो है ग्रॉस प्रॉफिट three thousand three hundred sixty rupees, मतलब तीन हज़ार तीन सौ साठ रुपये या तैंतीस सौ साठ रुपये, ये मेरा ग्रॉस प्रॉफिट है। ग्रॉस प्रॉफिट क्या होता है और मेन प्रॉफिट क्या होता है ये मैं आपको ब्रोकरेज कैलकुलेटर वाले वीडियो में बता चुका हूँ। अब ब्रोकरेज कैलकुलेटर वाले वीडियो में आई बटन में ऊपर आप देखिए, वहाँ पे आप जाके ब्रोकरेज कैलकुलेटर कैसे करते हैं वो आप देख सकते हैं और वहाँ पे सब जान सकते हैं कि अपन प्रॉफिट को ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट कैसे निकालते हैं। और जैसे कि अभी यहाँ पे प्रॉफिट दिख रहा है थ्री थाउजेंड थ्री सिक्सटी, तो थ्री थाउजेंड थ्री सिक्सटी प्रॉफिट हुआ है, लेकिन ये ग्रॉस प्रॉफिट है। नेट प्रॉफिट आपको मैं अब दिखाता हूँ। जो मेरा नेट प्रॉफिट है वो, वो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। मेरा, मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है उसका, ये है मेरा नेट प्रॉफिट। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं वो two one zero three point two nine, मतलब इक्कीस सौ तीन रुपये उनतीस पैसे, यानी दो हज़ार एक सौ तीन रुपये उनतीस पैसे, two thousand one hundred three rupees twenty nine पैसे। तो ये है मेरा एग्जैक्ट प्रॉफिट। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि प्रॉफिट तो हुआ लेकिन इतना कम कैसे, इतना ज़्यादा दिख रहा है, इतना कम कैसे हो रहा है। तो आज क्या है, मैंने छोटे-छोटे ट्रेड लिए, ब्रोकरेज ज़्यादा लगी, ब्रोकरेज ज़्यादा लगने के बाद प्रॉफिट कम हुआ और ग्रॉस प्रॉफिट ज़्यादा दिखा, ब्रोकरेज ज़्यादा लगी। तो ये होता है क्योंकि अपन जब छोटे-छोटे ट्रेड लेते हैं तो ऐसा होगा। और आपको मैंने एक वीडियो मैंने और बताया है कि दिखेगा प्रॉफिट होगा नुकसान। कई बार तो आज तो चलिए प्रॉफिट है, यहाँ पर प्रॉफिट है, उसके बाद भी प्रॉफिट पे है अपन। कई बार तो ये होता है कि प्रॉफिट नहीं होता है और अपने को प्रॉफिट दिखता है लेकिन होता नुकसान है। तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप ऊपर आई बटन में जाके देख सकते हैं कि दिखेगा प्रॉफिट और होगा नुकसान। मैं पूरा आपको डिटेल से बताया है कि किस तरह हमको प्रॉफिट दिखता है जबकि होता नुकसान है। तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं आई बटन में जाके। तो यहाँ पर जैसे ग्रॉस प्रॉफिट जो है वही दिखा रहा है, तीन हज़ार तीन सौ उनसठ रुपये, एक रुपये का अंतर है, कोई दिक्कत नहीं है। तीन हज़ार तीन सौ साठ रुपये या तीन हज़ार तीन सौ उनसठ रुपये, थोड़े से कैलकुलेशन मिस्टेक्स होते हैं ब्रोकरेज कैलकुलेटर में, कोई ऐसा बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा एक दो रुपये चलता है। तो यहाँ पर जैसे ये है, और आपको मैं अभी यहाँ पे अपना ब्रोकरेज चार्ज दिखा रहा हूँ, बारह सौ पचपन रुपये ब्रोकरेज चार्ज लग गया, जिसमें से Zerodha ने कितना लिया वो आपको मैं अभी दिखाई देता हूँ कि Zerodha ने कितना लिया है, ये Zerodha के खाते में कितने गए हैं। ये जो ब्रोकरेज है वो Zerodha का ब्रोकरेज है छः सौ चालीस रुपये, मतलब पर ट्रेड मैंने ट्रेड लिया, ख़रीदा, बेचा, तो बीस रुपये ख़रीदने का, बीस रुपये बेचने का, ऐसे करके छः सौ चालीस रुपये टोटल Zerodha का लगा हुआ है। तो Zerodha उतना चार्ज नहीं करता जितना लोगों को लगता है कि ज़्यादा चार्ज हो गया। एक्सचेंज भी बहुत बहुत सारी देखिए एक्सचेंज चार्जेस भी हैं, स्टैम्प ड्यूटी है, सेबी चार्जेस है, बहुत सारे जीएसटी चार्जेस हैं, ये सब चार्जेस होते हैं। तो अभी यहाँ पे नेट प्रॉफिट मेरा जो हुआ है टू वन जीरो थ्री, मतलब अपन इक्कीस सौ ही मानते हैं इसको, दो हज़ार एक सौ ही मानते हैं, दो हज़ार एक सौ अपन मान के चलेंगे कि अपना ये प्रॉफिट हुआ है। तो ये मेरे पूरे ट्रेड थे। आज टोटल ट्रेड मैंने जो लिए हैं वो सिक्सटीन ट्रेड लिए। काफ़ी ज़्यादा मार्केट आज बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग था, पहले तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ नीचे गिर गया, नीचे गिरने के बाद प्रॉब्लम ये आ गई कि आज अचानक बैंक निफ्टी और निफ्टी का जो इंडाइसेस है वो इंडाइसेस में चार्ट उसका प्रॉपर नहीं चल रहा था। तो जब चार्ट प्रॉपर नहीं चल रहा था तो मैंने कुछ देर के लिए ट्रेड रोक दिया था, और ट्रेड रोकने के बाद फिर मैं देन मैंने अपना टारगेट, मेरा टारगेट दस परसेंट का था, ज़्यादा टारगेट मैंने आज बनाया नहीं था क्योंकि मार्केट का काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग था और नीचे आ, आ चुका था। तो मैंने दस परसेंट जैसा मेरा हुआ वैसे मार्केट से बाहर आ गया, और ग्रॉस प्रॉफिट मेरा ये दिखा रहा था और प्रॉफिट मेरा दस परसेंट हो गया, मतलब ten point five percent something हुआ। मतलब अभी मैं आपको वो दिखाता हूँ, मतलब टोटल मेरा जो प्रॉफिट हुआ है वो टू वन जीरो थ्री हुआ है। Two one zero three, two one zero three का मतलब अपन इसको अगर कैलकुलेट करेंगे अपने मेन प्रॉफिट से तो डिवाइड बाय ट्वेंटी थाउजेंड से अपन डिवाइड करेंगे और इसका परसेंटेज निकालेंगे कि एक मिनट, ये परसेंटेज यहाँ से नहीं निकालेंगे, पहले अपन इसको वो निकालते हैं कि अपन कितना आ रहे हैं। तो यहाँ पर इसका कैलकुलेशन जो आता है वो आता है zero point one zero five into इसको अपन हंड्रेड से करेंगे तो ये आएगा टेन पॉइंट फाइव परसेंटेज, मतलब आज जो प्रॉफिट हुआ है टेन पॉइंट फाइव परसेंटेज का हुआ है। एक बार मैं इसको थोड़ा सा थोड़ा सा अच्छे से लिख देता हूँ, ये परसेंटेज का बिंदी थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया था तो टेन पॉइंट फाइव जीरो दिख रहा था। टेन पॉइंट फाइव परसेंटेज मतलब आज ये कैलकुलेशन जो हुआ मेरा टेन पॉइंट फाइव परसेंट मेरा टारगेट अचीव हो गया है। तो ये मेरा पूरा कैलकुलेशन है। इस कैलकुलेशन को मैं हर हर वीडियो में आपको दिखाता हूँ, आप जानते हैं कैसे करना है। तो यहाँ पर और काफ़ी दिनों के बाद ये प्रॉफिट मैंने मतलब किया है। और प्रॉफिट क्या, मैं काफ़ी दिनों से ट्रेड भी नहीं ठीक से ले रहा था। बीच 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 में मैं अभी लास्ट वीक थोड़ा सा अपने कुछ पर्सनल कामों में था, इसलिए मैं ट्रेड नहीं ले रहा था। और क्योंकि जब भी आप कुछ पर्सनल काम हुए हों तो ट्रेड ना लें तो ज़्यादा अच्छा है। और मार्केट, क्योंकि मार्केट में कब क्या होगा, अगर आप मेंटल स्टेज में सही नहीं हैं तो आप मार्केट में ना बैठें। तो आप भी मैं आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर मैंने कैसे ऑर्डर दिया, कब से ऑर्डर दिया और किस प्रकार से मैंने पूरा, अभी मेरा जो लास्ट मैंने जब ट्रेडिंग ख़त्म करी है वो मैंने ग्यारह बज के छब्बीस मिनट में ख़त्म कर दी है। ग्यारह बज के छब्बीस मिनट में मैंने ख़त्म कर दिया। वीडियो काफ़ी लेट बनाया था, बना रहा हूँ, अभी वीडियो बन रहा है बारह बज के सत्ताईस मिनट में, लेकिन ग्यारह बज के छब्बीस मिनट में ट्रेड मैंने ख़त्म कर दिया था। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ मैंने ट्रेड स्टार्ट कब किया था। तो अपन जाते हैं, ट्रेड सोलह ट्रेड लिए हैं टोटल। और ये देखिए नौ बज के तेईस मिनट में मैंने पहला ट्रेड लिया था। और लॉसेस, लॉस मेरे को कम लगे हैं, प्रॉफिट ज़्यादा हुए हैं। शुरू से मेरे को प्रॉफिट ही हो रहे थे और थोड़ा सा मार्केट चोपी था, समझ नहीं आ रहा था, बीच में थोड़ा टेक्निकल ग्लिच भी हो गया था, जिस कारण से बैंक निफ्टी का जो रेट है वो बत्तीस हज़ार नौ सौ छः रुपये पे आके एकदम रुक गया था और वहीं पे अटका हुआ था। और निफ्टी भी आई थिंक पंद्रह हज़ार कुछ सात सौ तिरानवे तिरानवे रुपये पे आके रुक गई थी। तो इस कारण से थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा था क्योंकि एक टेक्निक टेक्निकल ग्लिच मैं लास्ट ईयर देख चुका हूँ और उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी, मेरे ट्रेड भी फंसे रह गए थे, इसलिए मैंने वहाँ पे काम को रोक दिया था। तो मैंने पहले तो नौ तेईस से लेकर नौ तेईस से लेकर मैंने ये आपको मैं दिखाता हूँ कि मैंने लगातार ट्रेड किया। आप इन ट्रेड को, वीडियो को पॉज कर कर के देख सकते हैं और कैलकुलेट भी कर सकते हैं और समझ सकते हैं कि कैसे कैसे ट्रेड किया गया होगा, किस तरह से लिया गया होगा। ये सारे ट्रेड मैं आपको दिखा रहा हूँ। दस बज के पाँच मिनट, दस बज के छः, ये मतलब मैं लगातार करता जा रहा था धीरे धीरे। यहाँ पर देखिए मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पर रुका हुआ था। लास्ट मैंने जो दस बज के नौ मिनट में मैंने एक ट्रेड बाहर बाहर निकाल लिया था, इसमें लॉस ही हुआ था मेरे को, यहाँ पे लॉस हुआ था मेरे को। ये देखिए दस बज के आठ मिनट में मैंने लिया, दो सौ चौवालीस में पंद्रह पैसे में लिया और मैंने स्टॉप लॉस जल्दी ही हिट करा लिया अपना, टू थर्टी सेवन पे स्टॉप लॉस मैंने हिट कर दिया। तो मतलब स्टॉप लॉस ले लिया मैंने, अपना लॉस ले लिया यहाँ पर। यहाँ पर थोड़ा लॉस लेने के बाद मैं रुक भी गया क्योंकि मार्केट मेरे को समझ में नहीं आ रहा था, टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैं थोड़ा वेट किया। इसके बाद फिर मैंने आपको दिखा रहा हूँ ये दस बज के चौवालीस मिनट में नेक्स्ट ट्रेड लेना चालू किया, जब मेरे को लग गया कि अब मार्केट में धीरे धीरे पोजीशंस आ रही हैं, प्रॉब्लम नहीं है, टेक्निकल ग्लिच की प्रॉब्लम नहीं आ रही है। टेक्निकल ग्लिच का मतलब ये होता है कि अचानक से अपने जो सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, अपने एक्सचेंज के सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, उस कारण से एकदम से जो नंबर्स हैं वो रुक जाते हैं। जो अपने नंबर्स चलते रहते हैं वो रुक जाते हैं, नंबर रुक जाते हैं तो उसके कारण से अपने को प्रॉब्लम आती है कि हो क्या रहा है। बैंक निफ्टी और निफ्टी एकदम स्टेबल हो गए थे, उनमें टेक्निकल ग्लिच टाइप की आ गई थी। बाकी मार्केट ठीक चल रहा था, ऑप्शन में भी चल रहा था और स्टॉक में भी चल रहा था, कैश में, इक्विटी में, सब में काम हो रहा था, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, इसलिए मैंने उस टाइम रुकना ही सही समझा, क्योंकि मैं कॉशियस अपना पोजीशन को नहीं प्रॉब्लम में लाना चाहता था। तो यहाँ पर अब यहाँ पर मैंने दस चौबीस में जब लेना स्टार्ट किया, लेने के बाद मैंने लेता गया, यहाँ पर ट्रेड लिया, आप देख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके आप आराम से ट्रेड को मेरे इवेलुएट कर सकते हैं कि कहाँ पर कैसे लिया। और धीरे धीरे करके मैंने दस चौवालीस से अपना टारगेट मैंने टेन परसेंट का अचीव कर लिया। उसके बाद मैंने अपने ट्रेडिंग को रोक दिया। ग्यारह बज के छब्बीस मिनट में मैंने अपना ट्रेडिंग रोक दिया। तो यहाँ पर मेरे ये पूरे ऑर्डर हैं। लास्ट ट्रेड मेरा जो हुआ फिफ्टी क्वान्टिटी का था, फिफ्टी क्वान्टिटी और टू सेवेंटी एट में लेकर टू नाइन्टी पे मैंने इसको बुक कर दिया। और मेरा जैसे ही टू थाउजेंड के अबव आया वैसे ही मैंने अपना ट्रेडिंग रोक दिया। तो रुकना बहुत ज़रूरी है मार्केट में, जो रुकेगा वही काम, उसी का काम बनेगा। मार्केट में नहीं रुका मतलब गया। आप मेरी लास्ट वीडियो में भी देख सकते हैं, जिसमें मैंने एक थर्सडे का वीडियो है, आपको आई बटन में मैं दे देता हूँ उस वीडियो को। आई बटन में आप देख सकते हैं कि मैंने 87% का लॉस भी किया था, वो भी 30% के प्रॉफिट आने के बाद। तो वो भी एक वीडियो है, वो भी एक है, है। मैं अपने आप को नहीं रोक पाया, मार्केट की भावनाओं में बह गया, ऐसा होता है। ये बहुत ज़रूरी है कि हमको अपने ब्रेन को बहुत स्टेबल रखना पड़ता है, वो भी हर समय जब भी हम ट्रेडिंग करें। अगर आपको लग रहा है कि आप थके हैं या आपका मन नहीं है काम करने का, तो प्लीज़ मार्केट में मत इंटर होइए, क्योंकि मार्केट में इंटर तभी होइएगा जब आपको लगे कि हाँ यार मैं कर लूँगा और अच्छे से कॉन्फिडेंस आपका लेवल अच्छा हो और बढ़िया होना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे मैंने आज थोड़ा सा पुट भी लिया था, पुट को भी पुट को भी लिया था थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, और जबकि पुट में अच्छा रिस्पांस था स्टार्टिंग में, लेकिन मैंने फिर कॉल पे ही फोकस किया, क्योंकि मेरे को लग रहा था मार्केट थोड़ा सा पुल बैक करेगा नीचे से, तो धीरे धीरे अब कहीं से भी हो, चाहे पुट लो चाहे कॉल लो, आपका टारगेट अचीव होना चाहिए, आपका काम पूरा होना चाहिए। मार्केट में आप काम पूरा करने अपना बैठे हैं, ना कि अ, क्या लेना है क्या नहीं लेना है। आपका टारगेट आ, आ जाए, ख़त्म करिए। नुकसान भी अगर हो रहा है, एक निश्चित नुकसान, छोटा नुकसान लीजिए और मार्केट से किनारे हो जाइए अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो। ये बहुत ज़रूरी है मार्केट में। अगर बैलेंस माइंड नहीं रहेंगे तो मार्केट में आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे।
तो इस प्रकार आज का ये मेरा प्रॉफिटेबल ट्रेड था, प्रॉफिट हुआ आज मेरे को। और आगे भी मैं आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा ऐसे प्रॉफिटेबल वीडियो। अगर लॉस होगा तो लॉस का वीडियो भी दिखाऊंगा मैं, अपने प्रॉफिट और लॉस दोनों के वीडियो दिखाता हूँ। ऐसा कोई नहीं है कि मैं केवल प्रॉफिट का ही वीडियो दिखाऊँ। मेरे वीडियो दिखाने का पर्पज़ सिर्फ ये है कि आपको एक अच्छा नॉलेज मिले और एक अच्छे नॉलेज से आप समझ पाएँ कि किस तरह से मार्केट में हमको काम करना है, किस प्रकार से काम करना है। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि सब्सक्राइबर कम है, थोड़ा ज़्यादा हो जाएंगे तो और अच्छी बात हो जाएगी। तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए मेरे को, और लाइक तो कर ही दीजिएगा, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। बेल आइकन दबाने के बाद ऑल बटन भी दबा दीजिए, तो जिससे आपको मेरे पूरे वीडियो जो हैं टाइम टू टाइम मिलते रहें। और इसके बाद आपको मेरा नीचे व्हाट्सअप नंबर तो स्टार्टिंग में भी आया था, बीच में भी आया था, अभी भी आप देख ही रहे हैं। तो व्हाट्सअप नंबर पे आप कोई भी क्वेरी है तो मेरे से पूछ सकते हैं। कोई भी ट्रेडिंग संबंधित या किसी भी चीज़ के लिए मैं आपको कॉल पे भी बताता हूँ, कॉल पे भी आप कॉल कर सकते हैं, उससे पूछ सकते हैं। और अगर आपके पास Zerodha का अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक दिया हुआ है, आप लिंक में जाके और Zerodha का अकाउंट खोल सकते हैं वहाँ से, उससे मेरे को थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा। और अगर आपको मेरी पूरी वीडियो Share MARKET संबंधित पूरी एजुकेशनल वीडियो देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक वहाँ सारे दिए हुए हैं, आप पूरी वीडियो को देख सकते हैं। और आप अच्छे से Share MARKET के बारे में जितना मैंने नॉलेज जितना मेरे से हो सका मैं दे रहा हूँ और आगे भी देता रहूँगा, दिया है, आप उसको वहाँ से देख सकते हैं। मेरे सारे वीडियो वहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तो इसी के साथ आज का वीडियो ख़त्म करूँगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट डे में। ओके।